नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharatmitra Live. मैं हूं आपके साथ निशा मिश्रा। राजनीतिक जगत की उठापटक हो या विदेश की चर्चित खबरें, बॉलीवुड का गॉसिप हो या हो खेल के मैदान की खबरें, ये सब आप देख पाएंगे सिर्फ और सिर्फ देश देशांतर में विस्तृत रूप से। लेकिन इससे पहले देख लेते हैं आज की हेडलाइंस। ममता ने गोवा में जनसभा शुरू करने से पहले पूर्व रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर को किया याद। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का हुआ लोकार्पण। अमेरिका में तूफान से भीषण तबाही, हजारों घर जमींदोज। संसद पर हमले के 20 साल पूरे, पीएम मोदी व गृह मंत्री समेत कई नेताओं ने शहीदों को दी श्रद्धांजलि। ओमिक्रॉन वेरिएंट का पता लगाने वाले वैज्ञानिक को मिली धमकी। भारत की बेटी हरनाज कौर संधू ने 21 सालों के बाद जीता मिस यूनिवर्स 2021 का ताज। पाकिस्तानी क्रिकेटर हसन अली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में खोया आपा, रिपोर्टर से भिड़े। स्पाइडरमैन नो वे होम ने रिलीज से पहले मचाया तूफान। आइए देख लेते हैं खबरें अब विस्तार से। तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो व पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी सोमवार को अपने दो दिवसीय दौरे पर गोवा पहुंची हैं। उनके साथ पार्टी के महासचिव और सांसद अभिषेक बनर्जी भी उनके साथ वहां गए हैं। सीएम ममता ने दोस्त और दुश्मन की परिभाषा से परे सोमवार को अपने कार्यक्रम को शुरू करने से पहले गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा नीत केंद्र सरकार में रक्षा मंत्री रहे दिवंगत मनोहर पर्रिकर को याद किया। सीएम ने पर्रिकर को उनके जन्मदिन पर स्मरण करते हुए ट्वीट किया है और उन्होंने लिखा है कि मनोहर पर्रिकर जी का मैं स्मरण करती हूँ। पूर्व रक्षा मंत्री व गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री का आज जन्मदिन है। मुख्यमंत्री का यह ट्वीट राजनीतिक हलचलों में चर्चा का विषय बना हुआ है। सीएम ममता गोवा में जनसभा करने के साथ ही कई अन्य कार्यक्रमों में भी हिस्सा लेंगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का लोकार्पण संपन्न हुआ। इस मौके पर पीएम ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि मैं नगर कोतवाल काल भैरव जी के चरणों में शीश नवाकर आ रहा हूं। देशवासियों के लिए उनका आशीर्वाद लेकर आया हूं। काशी में कुछ भी खास हो तो सबसे पहले उनसे पूछना आवश्यक है। मैं काशी के कोतवाल के चरणों में नमन करता हूं। प्रधानमंत्री ने आज काशी विश्वनाथ धाम के निर्माण में काम करने वाले श्रमिकों पर भी फूल बरसाकर उनका अभिवादन किया। अमेरिका में आया चक्रवात अब और भी भीषण रूप लेता जा रहा है। ताजा अपडेट की बात करें तो यहाँ के केंटुकी के मोमबत्ती कारखाने में आठ लोगों की मौत की पुष्टि हो गई है और आठ अन्य लापता हैं। इसके अलावा इस तूफान के कारण इमारतों के नीचे दबने से शनिवार को लगभग 100 लोगों की जान चली गई थी। बता दें कि ये अमेरिका के इतिहास में सबसे बड़े चक्रवातों में से एक है।
बेमौसम तूफ़ान ने मेफील्ड के छोटे से शहर को तबाह कर दिया है। इसने कई नर्सिंग होम और एक अमेजन गोदाम को भी तहस नहस कर दिया है। वहीं राष्ट्रपति जो बाइडेन ने इसे अमेरिका के इतिहास में बड़ी त्रासदी बताया है और कहा है कि इस तूफ़ान में कितने लोगों की जान गई है, ये अभी ठीक ठीक नहीं कहा जा सकता। संसद भवन पर आतंकी हमले की 20वीं बरसी पर सोमवार को पीएम नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह समेत कई राजनीतिक हस्तियों ने हमले के शहीदों को श्रद्धांजलि दी। यह हमला संसद के शीतकालीन सत्र के दौरान हुआ था। उस समय देश के नौ वीर सपूतों ने खुद को निछावर कर भारत माता की लाज बचाई थी। उस घटना को याद कर आज भी देशवासियों के आँखें नम हो जाती हैं। इस अवसर पर पीएम मोदी, गृह मंत्री अमित शाह ने अलग अलग ट्वीट कर वीर शहीदों को याद किया। ओमिक्रॉन वेरिएंट का पता लगाने वाले वैज्ञानिक को धमकी दी जा रही है। स्टेलेनबोस विश्वविद्यालय ने बताया है कि उनकी प्रोफेसर ओलिविएरा की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। बता दें कि प्रोफेसर ओलिविएरा इसी विश्वविद्यालय में काम करते हैं। विश्वविद्यालय के प्रवक्ता मार्टिन विलजोन ने कहा है कि यह निंदनीय है कि वैज्ञानिकों को निशाना बनाया जा रहा है। दक्षिण अफ्रीकी पुलिस कोविड 19 के अग्रणी अनुसंधानकर्ताओं को मिली धमकियों की जाँच करने में जुट गई है। ज्ञात हो कि इनमें वह दल शामिल है जिसने सबसे पहले महामारी के ओमिक्रॉन वेरिएंट की पहचान की थी। पंजाब की 21 वर्षीय हरनाज कौर संधू ने मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब अपने नाम कर लिया है। हरनाज ने इस प्रतियोगिता में पैराग्वे और साउथ अफ्रीका की मॉडलों को हराया। मिस यूनिवर्स 2021 प्रतियोगिता का आयोजन इजराइल के एलात में हुआ था। भारत की बेटी ने 21 सालों बाद मिस यूनिवर्स का ताज हासिल किया है। हरनाज से पहले साल 2000 में लारा दत्ता और साल उन्नीस सौ चौरानवे में सुस्मिता सेन ने इस किताब को जीता था। मिस यूनिवर्स 2020 रही मैक्सिको की एंड्रिया मेजा ने हरनाज को मिस यूनिवर्स 2021 का ताज अपने हाथों से पहनाया। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के तेज गेंदबाज हसन अली एक बार फिर विवादों में घिरे नज़र आ रहे हैं। पाकिस्तान सुपर लीग 2022 प्लेयर्स ड्राफ्ट के बाद हसन अली की एक मीडिया कर्मी से बहस हो गई। फिर क्या था, मीडिया कर्मी अपने सवाल दागे जा रहा था और हसन अली टाल मटोल कर रहे थे। दरअसल हसन अली मीडिया से बात कर रहे थे, इसी दौरान एक रिपोर्टर ने उनसे सवाल किया, जिसका पाकिस्तान के गेंदबाज ने जवाब देने से इनकार कर दिया। हसन के इस व्यवहार पर पत्रकार ने अपनी नाराज़गी ज़ाहिर की। वहीं हसन अली ने रिपोर्टर से कहा कि आपको किसी के साथ पर्सनल नहीं होना चाहिए।
Hollywood film Spiderman No Way Home ने रिलीज होने से पहले ही बॉक्स ऑफिस पर तूफान ला दिया है। पहले स्पाइडरमैन के फिल्म के ट्रेलर ने जमकर धूम मचाई, अब स्पाइडरमैन नो वे होम की एडवांस बुकिंग भी तहलका मचा रही है। कहीं फिल्म के सारे टिकट बिक चुके हैं तो कहीं बाईस सौ रुपए में एडवांस टिकट बिक रहा है। ट्रेड एक्सपर्ट तरण आदर्श ने इस हॉलीवुड फिल्म को लेकर ट्वीट कर कहा है कि रोमांच पसंद करने वाले दुनिया में कम नहीं है। आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए Bharatmitra Live. नमस्कार।
अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें।